T20 world cup में उलटफेर का दौर ख़त्म ही नहीं हो रहा और आज इस उलटफेर का शिकार हुई साउथ अफ्रीका। नीदरलैंड से मिली हार के बाद साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल के रेस से बाहर हो चुकी है और इसका सीधा फ़ायदा मिला पाकिस्तान को। पाकिस्तान और बांग्लादेश के लिए आज एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी था सेमीफाइनल में आने के लिए, जिसको जो है पाकिस्तान ने दोनों हाथों से लपक लिया। करीबन करीबन T20 world cup से बाहर हो चुकी पाकिस्तान को आज खुश होने का बहुत बड़ा रीज़न मिल गया है, क्योंकि पाकिस्तान यहाँ पे सेमीफाइनल में एंटर कर चुकी है। पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच खेले गए T20 world cup का ये जो मैच बेहद निर्णायक था, जो भी इस मैच को जीतता सेमीफाइनल में एंटर करता। एडिलेड में खेले गए इस मैच में टॉस जीतकर बांग्लादेश ने पहले बैटिंग करने का निर्णय लिया। Shakib Al Hasan का यह निर्णय बिल्कुल भी उनके लिए सही साबित नहीं हुआ, क्योंकि 20 ओवरों में 8 विकेट पे बांग्लादेश ने 128 रन का लक्ष्य रखा। बांग्लादेश की शुरुआत बहुत ही अच्छी नहीं रही और सिर्फ 21 रन के अंदर ही बांग्लादेश ने अपना पहला विकेट खो दिया। बांग्लादेश की तरफ से सेंटो ने चौवन रन, जबकि लिटिल दास जिन्होंने india के खिलाफ बहुत अच्छी बैटिंग की, सिर्फ 10 रन पर आउट हो गए। सौम्य सरकार 20 रन के और सबसे ज़्यादा यहाँ पे Shakib Al Hasan जो कि बांग्लादेश के कैप्टन हैं, उनके आउट होने पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क आ गए हैं, क्योंकि यहाँ पे भी फिर से एक निम्न स्तरीय अंपायरिंग का निर्णय देखने को मिला और Shakib Al Hasan यहाँ तक कि आउट होने के बाद भी क्रीज छोड़ने को तैयार नहीं थे। बांग्लादेश की पूरी टीम 20 ओवरों में 127 रन पे ऑल आउट हो गई। पाकिस्तान की तरफ से बॉलिंग करते हुए शाहीन अफरीदी फिर से अपने लय पकड़ चुके हैं। चार ओवरों में 22 रन देके चार विकेट लिए। उनके अलावा साकिब खान ने चार ओवरों में तीस रन देके दो विकेट लिए। पाकिस्तान ने 18 ओवर में ही पाँच विकेट पे 128 रन बना के इस मैच को जीत लिया और पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंच गए। पर यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन मार्क है कि भाई पाकिस्तान ने अंपायर को not out decision के लिए कितने पैसे दिए। पर फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आप चाहते हो टीम इंडिया को सेमीफाइनल में देखना तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। New update.